क्रेशन जन्म के 58 दिन बाद मातय शुदा ने उनका जल पूजन अर्थत घाट पूजन किया था इसी दिन को डोल 11 के रूपे मनाया जाता है जलवा पूजन के बाद ही संसकारों के शुरुआत होती है कहीं इसे सुरज पूजा भी कहा जाता है इस शुब घडी में समस्त ग्रामवासियो द्वारा भक्वान प्रेश्टी की मूर्ती को डोले में विराज मान करके राम मंदीर से शुब मंदीर जल देवी पूजन कर वापस राम मंदीर तक निकाला जाता है वहीं ग्रामवासियो द्वारा मालन बाबा इस्थीत गणेश जी की बहुत ही सुन्दर जहके सजाई गई है गणपती जी को 56 भोग लगाया गया आरती होने के पश्यात प्रशाज जितरंड किया गया गाउसन से गोलू पाटिदार की रिपोर्ट अरशाज आरती होने की बहुत नहीत की दंगे गई है अरशाज जी करता वाटिवेश आरती होने की रिपोर्ट संदेशा भी गईह आरती हょगए एरस्ट outwardon बीकित रिफी जितरंभली जी जी डोला आपके गाउं में की सुपलक समय निकला जयता है और क्या क्या होता है अच्छा बोलो बोलो जोती है वहां से वापस आते हैं और उसके गोध भरे भी होती है गोध भरे भी होती है आप देख रहे हमारा चैनल आज़विव 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भीना भूलें अगर अगर